इस वीडियो में हम सबक अब्दुल सत्तार ईदी की पढ़ाई करेंगे। टेलीफोन की घंटी बज रही थी। मैं उसे उठाते हुए खौफजदा थी, यानी बहुत डरी हुई थी। ना जाने क्यों दिल बहुत लरज़ रहा था, कांप रहा था। मेरे शौहर अपने दो भतीजों और बहन के साथ भाभी जान की खैरियत मालूम करने घोटकी गए हुए थे। वो कल सुबह गए थे और कल शाम ही शाम को उनकी वापसी होनी थी, लेकिन अगली दोपहर होने को आई और ना कोई खबर थी ना इतला। परसों भाभी जान अपनी छोटी बेटी के साथ लाहौर के लिए रवाना हुई थी, यानी वहाँ गई थी। अगले दिन के अखबार में उस रेल के हादसे की खबर पढ़कर सब दीवाना वार, यानी दीवानों की तरह घोटकी रवाना हो गए। दीवाना वार का मतलब होता है यानी उन्हें कुछ समझ नहीं आ रहा था कि उन्हें क्या करना चाहिए। लरज़ते हाथों से फ़ोन उठाया। फ़ोन अस्पताल से आया था। मेरे शौहर और उनके साथ सब लोग शदीद ज़ख्मी थे। वापसी पर कराची से कुछ दूर उनकी गाड़ी सड़क पर खड़े ट्रेलर से टकरा गई थी। अल्लाह का एहसान है कि सब की जानें बच गईं। उसके बाद मेरे शौहर अरसे तक अस्पताल में रहे, यानी काफ़ी दिन वो अस्पताल में गुजार कर आए। हम अब तक ईधी एम्बुलेंस के शुक्रगुजार हैं, जिसने बर वक्त यानी वक्त पर तमाम ज़ख्मियों को अस्पताल पहुंचा दिया, वरना कुछ भी हो सकता था। ये एम्बुलेंस शहर में जा बजा यानी जगह जगह नज़र आती हैं। ईधी ट्रस्ट की खिदमात हमारे लिए अल्लाह की रहमत है। ईधी फाउंडेशन पाकिस्तान के हर फ़र्द को रंगो नस्ल और ज़ात पात से बालातर होकर यानी इन तमाम चीज़ों को पीछे छोड़ते हुए इन सब से आगे बढ़कर सेहत से मुताल्लिक खिदमात और दीगर सहूलतें फराहम कर रही है और यूं पाकिस्तान के एक फलाही मुमलिकत, फलाही का मतलब फ़ायदे वाली मुमलिकत मुल्क बनने की राह हमवार कर रही है, यानी कामयाबी की सूरत ज़ाहिर हो रहा है कि इन तमाम चीज़ों से हमारा मुल्क एक फ़ायदे वाला मुल्क बनेगा, फलाही मुमलिकत में शामिल होगा।
ला तादाद लोग हैं जो ईधी फाउंडेशन की सहूलियात, सहूलतों से फैज़ उठा रहे हैं, फैज़ फ़ायदा उठा रहे हैं। ईधी फाउंडेशन निजी तौर पर यानी ज़ाती तौर पर चलाई जाने वाली पाकिस्तान और तीसरी दुनिया के तमाम ममालिक की सबसे मुनज़्ज़म यानी मज़बूत और बड़ी तंजीम है। अब यहाँ एक लफ्ज़ आया है तीसरी दुनिया। तीसरी दुनिया से मुराद ऐसे ममालिक हैं जो नेटो में शामिल नहीं। नेटो में शामिल होने वाले ममालिक में अमेरिका और उस जैसे दूसरे ममालिक हैं। तो ऐसे ममालिक जो नेटो में शामिल नहीं हैं उनको तीसरी दुनिया के ममालिक कहा जाता है। ये तंजीम ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि बांग्लादेश और दुनिया के कई ममालिक में काम कर रही है। बैनुल अक़वामी शोहरत यानी पूरी दुनिया में शोहरत हासिल है। शोहरत के हामिल होने के बावजूद और इस बात से कता नज़र यानी इस बात के बावजूद कि उनके हाथ से लाखों रुपए का लेन देन होता है, अब्दुल सत्तार ईदी बहुत सादा ज़िंदगी गुजारते हैं। अब्दुल सत्तार ईदी 1931 में गुजरात, इंडिया के एक गांव बांटवा में पैदा हुए। जब वो 11 साल के थे तो उनकी वालिदा पर फालिज का असर हुआ। फालिज एक बीमारी होती है जिससे आप अपने जिस्म को हिला नहीं सकते और बाद में वो ज़हनी तौर पर माजूर हो गई। तो फालिज जब होता है तो बाज़ औक़ात जिस्म के साथ साथ आपके ज़हन पर भी असर होता है और ज़हनी तौर पर भी इंसान माजूर हो जाता है। ईदी ने अपने आप को अपनी वालिदा की खिदमत के लिए वक्फ़ कर लिया। वक्फ़ कर लिया यानी वो हमेशा अपनी वालिदा की खिदमत में ही लगे रहते थे। उनको खाना खिलाना, साफ सुथरा रखना, गर्ज़ हर काम वो ही करते थे। हर तरह से उनका ख्याल रखते थे। वक्त के साथ साथ वालदा की बीमारी बढ़ती गई। ये तकलीफ़ देह सूरत हाल ईदी के दिलो दिमाग पर इस तरह असर अंदाज हुई कि उनकी ज़िंदगी का रास्ता ही बदल गया। यानी वो पहले जो करना चाहते थे अब वो अपनी सोच को उन्होंने बदल लिया। 19 साल की उम्र में उन्हें अपनी वालदा की वफ़ात का सदमा उठाना पड़ा, यानी तकलीफ़ उठानी पड़ी, गम का सामना करना पड़ा।
अपने इस ज़ाती तजर्बे में उन्होंने उन लाखों लोगों का अक्स देखा, यानी उनको वो तमाम चीज़ें नज़र आ रही थी जो लाखों लोग भी इस तरह के सूरत हाल, इस तरह की कैफियत से गुज़रते हैं, जो उनकी माँ की तरह तकलीफ़ में होते हैं, मगर कोई देखभाल करने वाला तक नसीब नहीं होता, यानी हासिल नहीं होता, कोई देखभाल करने वाला भी उनको नहीं मिलता। उनकी माँ के पास तो वो थे, लेकिन बहुत से ऐसे लोग हैं जिनके पास देखभाल के लिए भी कोई मौजूद नहीं होता उनकी बीमारी के वक्त। इस वाक़े के बाद उन्होंने अपनी ज़िंदगी का एक मकसद मुतय्यन किया, यानी तय किया कि मुझे लोगों की मदद करनी है और एक ऐसा निज़ाम बनाना है जिसके ज़रिए लोगों को इलाज मुआलजे और देखभाल की सहूलतें मुयस्सर आ सकें, यानी हासिल हों। लेकिन सबसे बड़ा मसला ये था कि उनके हाथ खाली थे, यानी उनके पास कोई रुपया पैसा नहीं था। ईधी और उनका ख़ानदान उन्नीस सौ सैंतालीस में पाकिस्तान आ गया था। शुरू में रोज़ी कमाने के लिए वो कपड़ा फ़रोख्त करने लगे, यानी कपड़ा बेचने लगे। तकरीबन दो साल बाद उन्होंने अपनी बरादरी के, अपने ख़ानदान के कुछ लोगों की मदद से एक मुफ्त डिस्पेंसरी खोलने का इरादा किया। ये फलाही कामों की तरफ उनका पहला कदम था। आहिस्ता आहिस्ता वो अपने मकसद की तरफ बढ़ने लगे। उन्होंने ईधी ट्रस्ट की बुनियाद रखी, लोगों से चंदे की अपील की, अपील दरख्वास्त की कि लोग हमें पैसा दें और तकरीबन दो लाख रुपए का फंड इकट्ठा करने में कामयाब हो गए। माफ़ कीजिएगा, इस लफ्ज़ को पढ़ेंगे इकट्ठा। दो लाख रुपए का फंड इकट्ठा करने में कामयाब हो गए। उनका ट्रस्ट, उनके ट्रस्ट का दायरा कार हैरत अंगेज़ तौर पर तेज़ी से बढ़ने लगा। यानी पहले वो ट्रस्ट छोटा, छोटे पैमाने पर था, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता वो बढ़, बढ़ता चला गया, जिसका असल राज ईदी की मेहनत और खलूस नीयत थी। खलूस नीयत यानी वो इरादा उनका बहुत अच्छा था, नेक इरादा था। ईदी साहब की बेगम बल्कि ईदी इस अजीम खिदमत में उनके शाना बशाना काम कर रही हैं। उनके साथ साथ, शाना बशाना का मतलब होता है कंधे से कंधा मिला के, यानी हर जगह पे वो उनके साथ साथ होती हैं।
बहुत कम रकम से शुरू की जाने वाली ये कोशिश अब दुनिया की बड़ी फलाही तंजीमों में से एक है। दुनिया की सबसे बड़ी रज़ाकार एम्बुलेंस, रज़ाकार का मतलब जो खुद ब खुद काम करे, किसी के कहने पे काम ना करे, ऐसी एम्बुलेंस है, यानी वो खुद ही काम करती है। एम्बुलेंस सर्विस इसी तंजीम का एक हिस्सा है। 330 वेलफेयर सेंटर पाकिस्तान के देही देहातों में और शहरी इलाकों में 24 घंटे काम कर रहे हैं, यानी रात दिन का उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो दिन रात काम करते हैं। हज़ारों यतीमों की बहाली और उन्हें माशरे का एक फ़आल फ़आल यानी काम करने वाला और मस्बत हिस्सा बनाने का सेहरा भी इसी तंजीम के सर है, यानी वो मस्बत हिस्सा भी वो इसी तंजीम के ही बदौलत हमें नज़र आता है। चालीस हज़ार से ज़्यादा नर्सों की तरबियत भी की जा चुकी है, यानी नर्सों को भी ये ट्रेनिंग दी गई है कि किस तरह से बीमार लोगों की, मरीज़ों की देखभाल करनी है। औरतों और बच्चों के लिए ईधी घर घर पनाहगाह हैं, यानी वो वहाँ पे आकर रहते हैं, महफूज जगह है वो। उनसे मुतालिक इदारे मसलन बावर्ची खाने, ज़हनी माजूरीन की बहाली के शिफा खाने, शिफा कहते हैं ऐसी जगह जहाँ पे बीमारों का इलाज किया जाए, ऐसे शिफा खाने भी बहुत मुखलिसाना, मुखलिसाना का मतलब होता है पुरखलूस, मोहब्बत के साथ और माहिराना अंदाज में, यानी उनको हर चीज़ का तरीका आता है, काम करने का ढंग आता है, माहिराना अंदाज में खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं। अब्दुल सत्तार ईदी खुद दो जोड़े कपड़े और दो कमरों का अपार्टमेंट इस्तेमाल करते हैं, यानी उनका घर बहुत छोटा है और ज़्यादा लिबास का भी वो ख्याल नहीं रखते, दो जोड़ों में ही उन्होंने गुजारा किया। उन्होंने अपनी तंजीम से अपने लिए कभी तनख्वाह नहीं ली। उन्हें पूरी दुनिया से बेशुमार अवार्ड्स, सर्टिफिकेट्स और एजाज़ी डिग्रियां दी जा चुकी हैं, जिनमें पाकिस्तान से निशान इम्तियाज़, इम्तियाज़ ऐसा निशान जो इज़्ज़त के लिए दिया जाए, आर्मीनिया के लिए फलाही काम करने पर लेनिन अमन इनाम शामिल हैं। वज़ीर आज़म पाकिस्तान की जानिब से उन्हें नोबेल इनाम के लिए एक अच्छा इनाम, उसका नाम है, के लिए भी नामज़द किया गया, यानी उनको मुंतखब किया गया। Guinness book of world record 2000 में ईदी एम्बुलेंस सर्विस को दुनिया की सबसे बड़ी रज़ाकार एम्बुलेंस सर्विस होने का एज़ाज़ दिया गया है।
एक्सप्रेस ट्रिब्यून ने उन्हें 2013 की शख्सियत करार दिया है। ये तमाम अवार्ड्स उनकी खिदमात का एतराफ़ हैं, यानी इन खिदमात को उन्होंने तस्लीम किया। तस्लीम करने के हवाले से ही उनको अवार्ड से नवाजा गया। खलूस और सादगी से की जाने वाली छोटी कोशिश भी कितनी मोहतरम और अजीम होती है। अब्दुल सत्तार ईदी इसकी एक मिसाल हैं। इस्तिकामत के साथ यानी साबित कदमी के साथ अपने आप को एक मकसद के लिए वक्फ कर देना ही कामयाबी की कुंजी है। कुंजी चाबी को कहते हैं, यानी कामयाबी इसी चीज़ की वजह से उनको हासिल हुई। अब एक शेर है जो इनकी आ, काम और उनकी मेहनत के सिले में एक शेर यहाँ पे लिखा गया है। दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, वरना तात के लिए कुछ कम न थे करबो बयां। माफ़ कीजिएगा, करो बयां। करो बयां का मतलब ऐसे आला दर्जे के फरिश्ते, यानी यहाँ इसका ये मतलब है कि अल्लाह ताला ने इंसानों को दर्द दिल के वास्ते यानी इंसानों का दर्द बांटने के लिए पैदा किया, वरना अल्लाह ताला को इबादत के लिए किसी चीज़ की कमी नहीं थी। उन फरिश्ते हर वक्त अल्लाह ताला की इबादत करते रहते हैं। तो इंसान को पैदा करने का एक मकसद ये भी था कि वो एक दूसरे का दर्द बांटें और तकलीफ़ को अपनी तकलीफ़ समझें। यहाँ पर यह सबक मुकम्मल हो गया है। अब आपने इस वीडियो को दोबारा देखना है और साथ साथ पढ़ने और समझने की कोशिश करनी है।